नमस्कार दोस्तों, आज हम देखेंगे कि सोशल मीडिया वेबसाइट्स के लिए profileimage को कैसे सर्कल में क्रिएट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फाइल में जाके इमेज ओपन करेंगे। अब इस बैकग्राउंड लेयर का डुप्लीकेट लेयर क्रिएट करेंगे, कंट्रोल प्लस जे। अब इस बैकग्राउंड लेयर की विजिबिलिटी हाइड करेंगे। अब टूल्स पैनल पे जाके मार्की टूल पे राइट क्लिक करके Elliptical Marquee Tool सिलेक्ट करेंगे। अब शिफ्ट की प्रेस करके सर्कल ड्रॉ करेंगे और उसे रिपोजिशन करेंगे। अब सर्कल के बाहर के भाग को रिमूव करना है तो उसे सिलेक्ट करने के लिए सिलेक्शन को इन्वर्स करना पड़ेगा। उसके लिए सिलेक्शन में जाके इन्वर्स ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे या फिर शॉर्टकट की shift plus control plus I press करेंगे। अब इसे डिलीट करने के लिए डिलीट की प्रेस करेंगे। उसके साथ ही सर्कल के बाहर का भाग डिलीट होके Transparent हो जाएगा। अब इस अननेसेसरी Transparent बैकग्राउंड को रिमूव करने के लिए इमेज में जाएंगे और ट्रिम ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे टॉप बॉटम और लेफ्ट राइट ऑप्शन टिक होना जरूरी है। इसके साथ ही सर्कल जितना ही बैकग्राउंड रह जाएगा। अब Transparent बैकग्राउंड सेव करने के लिए फाइल में जाके save for web option select करेंगे और यहाँ पे PNG 8 format select करेंगे और सेव। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।